Hey guys, welcome to today's vlog. कैसे आप सब लोग? तो आज है मेरा बर्थडे पार्ट टू, जो कि हम लोग घर में सेलिब्रेट कर रहे थे। और बाबा ने एक प्यारा सा डेकोरेशन किए, ज़्यादा कुछ नहीं, जस्ट एक क्यूट सा एलईडी लाइट और एक बलून लेके आए। और बाबा ने लेके आया था एक आइसक्रीम केक। केक जो इतना टेस्टी था ना खाने के बाद, because ये आइसक्रीम केक था और आइसक्रीम पुल अप केक मुझे बहुत अच्छा लगा। इवन नेक्स्ट डे तक भी मैंने रख के खाए डीप फ्रिज में, it was amazing. और ये जो था कॉटन कैंडी फ्लेवर में था। तो हमारा गेस्ट के लिए हम लोग कर रहे थे इंतज़ार, क्योंकि जो गेस्ट आ रहे हम लोग रात को मंगाए थे थोड़ा पिज़्ज़ा, क्योंकि इतना रात को और क्या ही ऑर्डर कर सकते। ऑलमोस्ट डोमिनोज़ एक बजे तक खुला रहता है बैंगलोर में। और हम लोग पिज़्ज़ा मंगा के सब कुछ रेडी कर लिए थे और गेस्ट भी आ चुके थे। बट हमारा ना बारह बजे केक कट नहीं हुआ, थोड़ा लेट में जाके हुआ, क्योंकि बिहान सो गए थे, उन लोग आने में लेट हुआ, उन लोग ड्यूटी ख़त्म करके आए। जो हमारा स्पेशल गेस्ट था वो बबन के ऑफिस में जॉब करते, वो पहले मेरे साथ जॉब करते थे ऊटी में और अभी बैंगलोर में बबन के ऑफिस में जॉब करते। तो येस, ये था केक का डेकोरेशन। और बाबा ने इसमें कैंडल लगा रहा है। मैं बोल रही थी कैंडल नीचे लगाओ, केक के ऊपर नहीं, वो डूब जाएगा, कि केक ना मेल्टिंग होना चालू हो गया था। बट जब मैं टेस्ट किया, वाह,
कितना अच्छा खुशबू आ रहा है। हम्म
कहाँ से लाया आपने?
देखा, जो खाता है उसको मालूम है। तुम लोग क्या करते हो?
तो सब कुछ अरेंज होने के बाद फाइनल बबन कैंडल को लाइट अप कर दिए और वो लोग भी केक लेके आए थे। तो ये सब कुछ अरेंज करने के बाद ही केक काटना चालू हुआ। मीनवाइल हम लोग बहुत सारा बातें किए। एक्चुअली होता क्या है ना, हम लोग जब मिलते हैं बहुत ज़्यादा ही बातें करते, मतलब बातें करते ही रहते करते ही रहते और वक्त का पता ही नहीं चलता है। देखो इधर हम लोग बातें किए जा रहे हैं और मीनवाइल मैं ना केक खाते जा रही हूँ, मतलब कटने से पहले ही मैंने केक को खाना चालू कर दिया। तो बिहान सो गया था, हम लोग इतना मस्ती कर रहे थे, क्योंकि होता क्या ना, बर्थडे पे साल पे एक ही दिन आता है जहाँ पे आपको वी वी आई पी ट्रीटमेंट किया जाता है और बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है साल का एक दिन मैं क्वीन। और ये जो केक एकदम सेटअप हो गया और बिहान उधर जोया के गोद में सोया है, इधर सुनी तो सब कुछ रेडी कर रहे और चंद्रिका रेस्ट पे है। तो बाद में मैं सबके साथ इंट्रोड्यूस करा दूंगी आप लोगों को। तो इधर बबन जो अपना केक लाया उसमें कैंडल लगाया और चंद्रिका लोग जो केक लेके आए, चंद्रिका लोग उसमें कैंडल लगा रहे थे। तो this is how हम लोग सेलिब्रेट करते हैं बर्थडे को। तो लास्ट दो साल से वो लोग मेरे बर्थडे पे है बैंगलोर में और you know it's feel like they are most of our family. हम लोग कभी कलीग जैसा ट्रीट नहीं करते, उन लोग भी घर पे आके रहते हैं, so we are like a family.
और अभी भी मैं केक खाते जा रही हूँ क्योंकि ये केक इतना टेस्टी है ना, मैं खुद को रोक ही नहीं पा रही हूँ, मैं केक खाऊँ, मैं तो खाते जा रही हूँ, खाते जा रही हूँ। तो सब कोई बोल रहे ना अभी केक काट ही लो, नहीं तो अब खाते खाते ही ख़त्म कर दोगे। <laughs> क्योंकि केक जो है इतना टेस्टी। तो ये सभी मैं ले लूँगी विहान को अपना गोदी में, क्योंकि मैं अपना बर्थडे का पहला केक विहान को लेके ही काटा था। और ये सेकंड जो और सेलिब्रेशन हो रहा है उसमें भी मैं बिहू को लेके ही करूँगी। तो मैं माँ को बोल रही हूँ दे दो विहान को, मैं उसको लेके केक कट करती हूँ। मैंने सोचा विहान तो अभी उठ जाएगा, इतना साउंड हो रहा है, इतना चिल्लम चिल्ली कर रहे हैं, बट नहीं, बहुत अच्छे से सो रहा है। और देखो कितना प्यारा ना, ये सबसे बेस्ट मोमेंट है, ये सबसे ज़्यादा बेस्ट मोमेंट है। ज़्यादा साउंड नहीं करेंगे, थोड़ा बहुत साउंड के साथ हम लोग केक कट किए थे। और क्योंकि बिहान उठ गया तो फिर बाद में उसको सुलाने के लिए और भी मुझे एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा। तो घर में गेस्ट भी है, मैंने कुछ घर में आज बनाया नहीं, मोस्टली तो उन लोग घर पे आके जो मन चाहे बना के खाते, बस रात को एक बजे मैं एक्चुअली एक्सपेक्ट नहीं की थी वो लोग आ रहे एनीवे, तो इसलिए हम लोग बाहर से मंगा लिए, बाद में हम लोग करेंगे कभी सेलिब्रेशन। तो मैं बोला आज पिज़्ज़ा खा लो, बाद में करते कुछ घर का खाना। तो इधर भवन टीवी पे थोड़ा गाना लगा रहा है, कौन सा म्यूज़िक बजेगा ये लेके पहले डिसाइड हुआ। और ये देखो विहू मम्मा का गोद में, और अभी हमारा केक कटिंग होगा। हम लोग चाहते थे विहू थोड़ा उठ जाए, बट कोई उठने का नाम निशान नहीं है बिहान को, वो सोया ही है। और फाइनली मैंने कैंडल को ब्लो अप किया और अभी कटेंगे केक। एक्चुअली होता है ना, ये सबसे स्पेशल मोमेंट है, साल में एक दिन आपको स्पेशल फील कराया जाता है और भवन इस मैटर में बहुत अच्छा है। Thank you so much. तो पहला केक मैंने अभी खिलाया भवन को क्योंकि बिहू सोया है। हम लोग 2018 से साथ में रहते हैं और तब से लेके अभी तक बबन मेरा बर्थडे में स्पेशल फील कराता ही हमेशा। मस्कट में जब थे हम लोग ऑलमोस्ट गोल्ड खरीदते थे, बट इस टाइम गोल्ड नहीं लिए क्योंकि मैं ना गोल्ड पहनती नहीं हूँ, खरीद तो लेती हूँ बट मैं पहनती नहीं हूँ और गोल्ड मुझे सूट भी नहीं करता है, बहुत ज़्यादा खो जाते, तो इसलिए मैंने कुछ ऐसा कुछ गिफ्ट नहीं लिए। मैंने एक बैग लिए थे, बबन मुझे गिफ्ट किए थे जो मैंने पिछले वाला वीडियो में बनाई थी। और ये था बबन का ice cream pull up cake. वाह देखो मुझे तो मन ही नहीं करा था मैं इसको ओपन करूँ। और ये केक ना हम लोग नॉर्मल फ्रिज में रखे थे और इसके चक्कर में मेल्टिंग होने लगे होने लगे, इसको डीप फ्रिज में रखना था, ये हम लोगों ने गलती कर दिया था। मुझे ना अभी भी याद है मेरा पहला बर्थडे में 2018 में बबन के साथ मैंने जब अपना पहला बर्थडे सेलिब्रेट किया, बबन ने एक बहुत बड़ा सा एक चॉकलेट दिए थे मुझे, उसके साथ कुछ गुलाब भी दिया था। <laughs> और इधर देखो मैं डांस कर रही हूँ, इतना अच्छा म्यूज़िक बज रहा है, मैं ना डांस करते जा रहा हूँ। और इधर मैं सबको थोड़ा थोड़ा अगर केक खिला रही हूँ। और ये साइड में जो खड़ी है वो मेरी मम्मी है, वो केक बिल्कुल ही नहीं खाता है, उसको पसंद नहीं है केक खाना।
और वो लोग कुछ गिफ्ट भी लेके आए थे, वो एक पेड़, क्योंकि मुझे गार्डन बहुत पसंद। लास्ट टाइम वो लोग बहुत अच्छे से गिफ्ट दिए थे और इस बार भी बहुत अच्छा गिफ्ट दिया उन लोगों ने। तो येस, मेरा मम्मी बोल रही थी मैं नहीं खाऊंगी। तो this is how we celebrate our birthday at home. जब से मैं जॉब की उसके बाद कई सालों के बाद मम्मी मेरे पास है, नहीं तो मोस्टली हम लोग बाहर ही रहते हैं जॉब के चक्कर में।
होप आप।
आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे। मिलते हैं नेक्स्ट कोई ब्लॉग में। और उसके बाद हम लोग पिज़्ज़ा में किए थे अटैक। तो चलो वीडियो को करते इधर ही एंड। जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ऑन कर देना और अपना वैल्यूएबल कमेंट मुझे बता सकते हैं। Bye bye.